Hello students, welcome to Kalyani IAS Academy. As you know, आपकी एमपीपीएससी प्रीलिम्स की तैयारी के लिए हमने साइंस की सीरीज स्टार्ट की है। अब इस सीरीज में जो आज का टॉपिक है उसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। क्या आपने कभी संतरा खाया है? निश्चित तौर पे खाया होगा, बड़ा ही रसीला फल होता है। पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि आखिर ये फल जो है हमें कैसे मिलते हैं? तो अब आप कहेंगे सर पेड़ के ऊपर उगते हैं ना फल। बिल्कुल सही, पर सवाल तो अभी फिर भी वही है कि आखिर एक पेड़ जो है उस पर कैसे फूल उगते हैं और कैसे ये फूल जो है फिर क्या करते हैं, एक फल में परिवर्तित हो जाते हैं जिसके अंदर बीज होते हैं और जिनसे क्या होता है फिर से एक नया जो है पेड़ जो है और उसके अंदर फूल जो है उग जाते हैं। तो इसी बात को डिटेल में हम आज के सेशन में समझने वाले हैं, जो कि है sexual reproduction in flowering plants, यानी पुष्पीय पौधों में लैंगिक प्रजनन। ठीक है, अब अगर हम बात करें इसकी तो देखिए जो जनक पौधे होते हैं उनमें क्या होती है, सेक्स कोशिकाएं होती हैं, सेक्स सेल्स जो हैं होते हैं, जिन्हें हम गैमेट युग्मक से जानते हैं। अब आप कहेंगे सर गैमेट युग्मक, ये नाम तो सुना हुआ लग रहा है। हाँ जी, अगर आपने हमारी सीरीज का रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी प्रजनन तंत्र वाला सेशन देखा है तो उसमें आपने समझा होगा कि जो मेल रहते हैं, जो पुरुष रहते हैं, उनमें क्या होता है तो उनमें शुक्राणु जो है युग्मक होता है। उसी तरह से जो महिलाएं होती है उनके अंदर जो है अंडाशय के भीतर अंडाणु होता है, या फिर हम कहें ओवम ओवा अंडा होता है, जो कि महिलाओं का क्या है, गैमेट है, युग्मक है। तो इसी तरह से पुरुषों, इसी तरह से पौधों में भी क्या होता है, गैमेट्स होते हैं, युग्मक होते हैं, जिनके निषेचन से या जिनके मिलन से क्या होता है, एक नए जीवन की उत्पत्ति शुरुआत होती है। इसी को हम क्या कहते हैं, लैंगिक प्रजनन जो है कहते हैं। अब ऐसा करने वाले पौधों का भी क्या है, एक निश्चित नाम है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, आवर्त बीजी या एंजियोस्पर्म कहते हैं। जिस प्रकार से जानवरों में सबसे ज्यादा विकसित हम मनुष्य हैं, उसी तरह से पादपों में भी जो सबसे ज्यादा विकसित पादप है उन्हें हम आवर्त बीजी या एंजियोस्पर्म कहते हैं। आसान भाषा में ऐसे पादप जिनमें क्या होता है, फ्लावर्स जो है, पुष्प जो है उगते हैं और फल जो है आते हैं, जिनके भीतर बीज पाए जाते हैं।
अब इसकी अगर हम बात करें तो आज के सेशन में हमें क्या करना है, जो फ्लावर्स हैं उनके भीतर जो सारे अंग पाए जाते हैं उनको समझना है और इनसे बनने वाले जो क्वेश्चंस है उनको भी हमें क्या करना है, क्लियर करना है। पर इसके पहले आप ये अच्छे समझ पाए इसके लिए आज के सेशन को हम क्या कर रहे हैं, एक शॉर्ट में ब्रीफ कर रहे हैं कि क्या-क्या स्टेजेस होती हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, लैंगिक प्रजनन में। उसके बाद हम डिटेल में एक-एक अंग को समझेंगे। तो देखिए, पुष्प के अंदर क्या होता है, अगर हम बात करें तो पुष्प द्विलिंगी होते हैं। द्विलिंगी मतलब बाइसेक्सुअल, मतलब एक ही पुष्प में नर अंग भी होते हैं अधिकतर और मादा अंग भी होते हैं। अधिकतर पौधे ऐसे ही होते हैं जो द्विलिंगी होते हैं, ठीक है। अब नर अंग को क्या कहा जाता है, पुंकेसर कहा जाता है या फिर स्टेमन कहा जाता है। देखिए ये पुंकेसर है, स्टेमन है, जो एंथर और फिलामेंट से मिलकर बनता है। इसी में क्या पाए जाते हैं, पोलन ग्रेन्स पाए जाते हैं, परागकण पाए जाते हैं, जो क्या करते हैं, जिनके भीतर जो है पुरुष जो युग्मक है वो मिलते हैं। अब पुष्प का मादा अंग क्या कहलाता है, तो अंडप कार्पेल कहलाता है। अब आप कहेंगे अंडप कार्पेल, तो इसी को आप एक दूसरे नाम पिस्टल से भी जानते हैं, जिसमें ये सब चीजें आती हैं। ये देखिए बीच वाला हिस्सा, ये क्या कहलाता है, अंडप कार्पेल कहलाता है। ये क्या है, ये पुरुष के मादा अंग है, या फिर हम कह सकते हैं महिलाओं की जो ओवरी है अंडाशय के, ये क्या है, बराबर है। इसके अंदर क्या होते हैं, बीजांड यानी ओव्यूल्स पाए जाते हैं। जैसे महिलाओं के अंडाशय के अंदर अंडा मिलता है, वैसे ही पादपों की ओवरी के अंदर क्या मिलते हैं, तो ओव्यूल्स जो हैं पाए जाते हैं, ठीक है। अब होता क्या है, तो नर युग्मक जो है उनका मिलन किससे होता है, मादा युग्मक से होता है, ठीक है। यानी कि जो नर युग्मक है वो आकर किससे मिलेंगे, मादा युग्मक से मिल जाएंगे, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अब मुझे बताइए, निषेचित अंडा जो होता है वो क्या होता है, विकसित होता है। तो विकसित होकर वो क्या बन जाता है, बीज बन जाता है। ध्यान से सुनिए, बीज बनने के बाद बीज का क्या होता है, अंकुरण होता है। भाई बीज को जब आप जमीन में गाड़ देते हैं तो क्या होता है, बीज में से वापस से एक पादप जो है निकल आता है। तो जब ये प्रक्रिया होती है इसी को हम क्या कह देते हैं, अंकुरण कह देते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम बात करें तो फूल से क्या बनना, बीज बनना, और बीज से वापस फूल बनना, ये क्या है, ये एक साइक्लिक प्रोसेस है जिसमें फूल में से फल खिलता है, फिर फल में बीज होते हैं और बीज से वापस से क्या होता है, एक नया फूल जो है बन जाता है, ठीक है। लेकिन यहां से काफी क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं, इसलिए हमें पादप के जो अलग-अलग अंग हैं उन सबके बारे में डिटेल में जानकारी जो है होनी चाहिए, ठीक है। अब पुष्प के अलग-अलग भागों की हम बात करें तो सबसे पहले हम तीन भागों की बात करेंगे। कौन-कौन से?
रिसेप्टिकल, बाह्य दल और पंखुड़ियां। सबसे पहले बात करते हैं रिसेप्टिकल की। अब मुझे बताइए, जो पुष्प होता है उसमें नीचे एक तना होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल निश्चित तौर पे तना होता है। अब इस तने के ऊपर का भाग, ये बीच वाला जिसके ऊपर पूरा पुष्प टिका होता है, इसे क्या बोलते हैं? रिसेप्टिकल बोलते हैं। ठीक है, यानी कि पुष्प के तने या डंठल के ऊपर जो हिस्सा पाया जाता है जिसे हम क्या कह सकते हैं, पुष्प का आधार, वो क्या होता है? रिसेप्टिकल। क्वेश्चन आ सकता है पुष्प का आधार क्या होता है, तो जवाब रहेगा रिसेप्टिकल। अब इसके बाद अगर हम बात करें तो मुझे बताइए, शाहरुख खान जो है जब क्या कहते हैं डर पिक्चर में नाम पुकारते हैं किसका, किरण का, तब वो क्या तोड़ते हैं? तो निश्चित तौर पे आप कहेंगे सर वो पंखुड़ियां जो होती है, पेटल्स जो होते हैं उनको तोड़ते हैं। अब ये पंखुड़ियां जो है, ये पेटल्स जो हैं, क्या इनका कुछ उपयोग होता होगा? तो देखिए, प्रकृति ने किसी भी चीज को बेकार में नहीं बनाया। जो पौधे रहते हैं या फिर जो पुष्प रहते हैं उनका जो मेल और फीमेल ऑर्गन्स होते हैं, असल में इन मेल और फीमेल ऑर्गन्स को की सुरक्षा किससे की जाती है? तो इन्हीं पेटल से, इन्हीं पंखुड़ियों से की जाती है। और ये सारी पंखुड़ियां कुल मिलाकर साथ साथ में एक साथ क्या बोली जाती है? तो ये एक साथ दलपुंज जो है, कोरोला जो है कहलाती हैं। ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि एक पुष्प की सारी पंखुड़ियों को मिलाकर क्या कहा जाता है, तो दलपुंज कोरोला कहा जाता है। ठीक है, इनसे क्या होता है, खुशबू आती है। और ये खुशबू ध्यान दीजिएगा, इसी खुशबू से क्या होता है, जो पॉलिनेशन प्रक्रिया आज के सेशन में हम डिटेल में समझने वाले हैं वो होती है। क्योंकि कीड़े क्या होते हैं, खुशबू के कारण क्या होते हैं, परागण के लिए आकर्षित हो जाते हैं। पर ये जो पेटल्स होती हैं, आप फूल में ध्यान से देखिए, ये जो पेटल्स हैं, ये जो पंखुड़ियां हैं, ये भी क्या होती हैं, टिकी हुई रहती हैं। किसके ऊपर? सेपल के ऊपर। ये पंखुड़ियां किसके ऊपर टिकी होती है? सेपल के ऊपर जो है टिकी होती है। अब ये सेपल क्या होता है, तो इसी का एक और नाम क्या है, बाह्य दल है। ठीक है, तो ये होता क्या है, तो जो पुष्प होता है उसके नीचे की तरफ में जो हरे वाले भाग रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, सेपल कहते हैं। जब पुष्प कली के रूप में होता है तो उस समय उसकी सुरक्षा कौन करते हैं, तो ये बाह्य दल यानी सेपल ही करते हैं। अब सेपल कहाँ है, तो देख सकते हैं आप, ये हिस्सा क्या है, ये हरा वाला हिस्सा, ये सेपल है। ठीक है, अब मुझे बताइए, ये भी पंखुड़ियों की तरह कई सारे होंगे कि नहीं? निश्चित तौर पे ये कई सारे होंगे। तो इनको मिला के क्या कहा जाता है, इनको बाह्य दल पुंज। इनका इंग्लिश नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, कैलिक्स। ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इन्हें कैलिक्स जो है कहा जाता है।
इसके बाद अगर हम बात करें तो पुष्प में जैसा कि हम जानते हैं, वो अभी हमने समझा है ये द्विलिंगी होते हैं, यानी इनमें मेल और फीमेल दोनों अंग जो है पाए जाते हैं। तो इनमें जो पुरुष प्रजनन अंग होता है, नर प्रजनन अंग होता है, उसे हम क्या कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं, यानी स्टेमन कहते हैं। अब जो पुंकेसर होता है, स्टेमन होता है, ये कहाँ होता है, तो देखिए ये हिस्सा क्या है, स्टेमन है, पुंकेसर है। जैसे पुरुषों में अगर हम बात करें लिंग होता है, उसी प्रकार से पुष्प में क्या होता है, स्टेमन होता है। अब ये स्टेमन की भी अगर हम बात करें तो ये भी दो हिस्सों से बना होता है। कौन कौन से, एक एंथर और दूसरा फिलामेंट। पूरे पुष्प में भी मैं आपको दिखा देता हूं, एक एंथर और दूसरा फिलामेंट। अब इनमें अगर हम बात करें तो ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, तो एंथर है। एंथर को आप जो हिंदी नाम है उससे अगर समझेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। हिंदी में हम इसको कहते हैं परागकोश। परागकोश, आप नाम में ही देखिए क्या आ गया, कोश, मतलब जिसके अंदर क्या है, पराग है। तो पुंकेसर का जो परागकोश होता है वो क्या उत्पन्न करता है, परागकण उत्पन्न करता है और उन्हें अपने भीतर रखता है। पोलन ग्रेन्स, मतलब जैसे पुरुषों में स्पर्म्स होते हैं, शुक्राणु होते हैं, वैसे ही पुष्प में क्या होता है, पराग के कण होते हैं। ये परागकण क्या करते हैं, यही पौधे के नर युग्मक जो है उसको धारण करते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं एंथर, एंथर के अंदर क्या है, परागकण है। अब ये परागकण क्यों महत्वपूर्ण है, तो समझिए, जब अगर हम बात करें हवा चलती है या फिर जब कीड़े आते हैं, इंसेक्ट्स आते हैं, तो यही परागकण कहाँ जाते हैं, यही जाते हैं पुष्प की ओवरी में। ठीक है, अब कैसे जाते हैं वो तो हम आज की सेशन में आगे समझेंगे। अब स्टेमन के बाद दूसरा भाग क्या होता है, दूसरा मादा प्रजनन अंग होता है, जिसे हम कई नामों से पुकार सकते हैं, अंडप, कार्पेल या जायांग, जिसको आप इंग्लिश में कहते हैं पिस्टल। ठीक है, अब ये पौधे के कहाँ पाया जाता है, तो मध्य में पाया जाता है। जैसा कि आपने अभी देखा, ये वाला हिस्सा क्या है, पिस्टल है। अब ये कितने भागों में बटा होता है, तो ये तीन भागों में बटा होता है। क्या क्या होते हैं, स्टिग्मा, वर्तिका यानी स्टाइल और अंडाशय यानी कि ओवरी। सबसे पहले बात करें हम स्टिग्मा की, तो मुझे बताइए जब स्टेमन जो है उससे क्या होगा, पोलन ग्रेन्स यानी परागकण कहाँ आएंगे, ओवरी पर आएंगे, तो इस हिस्से पर वो चिपक जाए, इसके लिए कुछ होना चाहिए कि नहीं, निश्चित तौर पे होना चाहिए। तो चिपकने वाला हिस्सा क्या कहलाता है, ये ये कहलाता है स्टिग्मा, जिससे परागकण क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं पोलिनेशन के दौरान, जिसको हम आगे आज के सेशन में समझने वाले हैं।
फिर स्टिग्मा से ये कहाँ जाता है, देखिए जो परागकण है वो यहाँ नीचे जाते हैं, तो जो स्टिग्मा है और नीचे वो कहाँ जा रहे हैं, तो ओवरी में जा रहे हैं। इन दोनों को जोड़ने वाली बीच में क्या है, एक नली है। इस नली को हम क्या कहते हैं, तो इसको हम वर्तिका यानी कि स्टाइल कहते हैं। और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण भाग जो होता है वो होता है ओवरी यानी अंडाशय। तो जैसे महिलाओं के प्रजनन तंत्र में क्या होता है, अंडाशय होता है, वैसे ही पुष्पों के प्रजनन में भी क्या होता है, अंडाशय होता है। इस अंडाशय में क्या मिलते हैं, तो इसमें बीजांड ओव्यूल्स मिलते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये क्या है, ये बीजांड है, ओव्यूल्स है। अब ये बीजांड ओव्यूल्स इसलिए इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि एक पुष्प में कई बीजांड होते हैं और इन्हीं बीजांड के अंदर क्या होता है, मादा युग्मक जो है, फीमेल गैमेट्स जो है पाए जाते हैं। जैसे महिलाओं में हम क्या कहते हैं, अंडा कहते हैं, तो पुष्प में भी इन्हें क्या कहा जाता है, अंडा कहा जाता है। तो असल में होता यह है कि फर्टिलाइजेशन निषेचन के दौरान जो पोलन ग्रेन्स यहाँ लग जाते हैं वो आकर किससे टकराते हैं, यहीं पर इन ओव्यूल्स में मादा युग्मक से टकराते हैं। अब उसके बाद क्या होता है वो तो हम फर्टिलाइजेशन में देख ही लेंगे। अब इसी के साथ सारे महत्वपूर्ण अंग हमें पुष्प के क्लियर हो गए हैं, पर इन अंगों को जैसा हमने समझा ये क्या करते हैं, ये नए बीज के निर्माण में सहयोग देते हैं। तो नए बीज को बनाने में दो प्रक्रिया जो है महत्वपूर्ण है, जो हमें अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, जिससे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। पहली परागण है और दूसरी निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन है। अब परागण की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, तो देखिए जो पुंकेसर है उससे पराग के जो कण हैं वो कहाँ जाते हैं, अंडा के अंडप के स्टिग्मा में आते हैं, जिसे हम परागण कहते हैं। मतलब सर, तो देखिए अभी आपने समझा ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है, स्टेमन कहलाता है, और ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है, पिस्टिल कहलाता है। तो जो पुंकेसर स्टेमन होता है वहां से पोलन ग्रेन कहाँ आते हैं, तो ये स्टिग्मा वाले हिस्से में आते हैं। तो इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, परागण कहते हैं। अब ये प्रक्रिया भी क्या होती है, दो प्रकार की होती है, एक सेल्फ पॉलिनेशन होता है और दूसरा क्रॉस पॉलिनेशन होता है। सेल्फ पॉलिनेशन मतलब एक ही पुष्प के अंदर क्या हो, जो परागकण है वो कहाँ चले जाएं, स्टिग्मा में चले जाएं। और क्रॉस पॉलिनेशन मतलब एक पुष्प के परागकण जो है क्या हो, दूसरे पुष्प के स्टिग्मा में चले जाएं, ये क्रॉस पॉलिनेशन होता है। अब मुझे बताइए, क्या ये अपने आप हो सकता है? निश्चित तौर पे ये अपने आप नहीं हो सकता, इसके पीछे कोई ना कोई क्या होगा, कारक होगा। तो इसके पीछे जो है दो प्रकार के कारक होते हैं जिन्हें हम एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन कहते हैं। ये एबायोटिक हो सकते हैं या बायोटिक हो सकते हैं। एबायोटिक मतलब सर जो जीवित ना हो, और बायोटिक मतलब जो कहीं ना कहीं क्या हो, जीवित हो।
तो जीवित नहीं एबायोटिक वाले में कौन आएंगे? तो उसमें विंड आएगी और वाटर आएंगे। देखिए क्या होता है, कुछ पुष्प ऐसे होते हैं जिनके पेटल्स बहुत छोटे होते हैं। छोटे पेटल्स होने के कारण जब हवा चलती है तो हवा से क्या होता है, पुंकेसर से, जैसा कि आपने समझा, स्टिग्मा तक परागकण आ जाते हैं। किसके कारण? हवा के कारण और पानी के बहाव के कारण। पर अगर मुझे एक बात बताइए कि किसी पुष्प में क्या हो, पेटल्स बड़े बड़े हो, तो क्या ये काम हवा पानी कर पाएंगे? निश्चित तौर पे दिक्कत आएगी। तो तब क्या होगा? तो देखिए तब जो है उसके लिए भी प्रकृति ने व्यवस्था की है। प्रकृति ने क्या करा है, जिनके पेटल्स बड़े बनाए हैं उनको रंग दिए हैं, ऐसे रंग दिए हैं जिनके कारण जानवर क्या होते हैं, आकर्षित हो जाते हैं। और इसके अलावा बड़ी अच्छी खुशबू भी इनसे आती है, जिसके कारण पक्षी हो, कीड़े हो, रेप्टाइल्स हो या फिर मैमल्स यानी स्तनधारी जीव हो, ये सब क्या होते हैं, पुष्प की तरफ आकर्षित होते हैं। इसके अलावा एक रस भी इनसे निकलता है पुष्प से, जिसे हम नेक्टर कहते हैं। मधुमक्खियां क्या करती हैं, जो पुष्प होते हैं उनसे इस रस को लेती है, और जब वो एक पुष्प से दूसरे पुष्प में जाती है तो एक पुष्प के जो परागकण है वो दूसरे पुष्प के स्टिग्मा तक पहुंचा देती है, जिसके कारण क्या होता है, क्रॉस पॉलिनेशन की प्रक्रिया बड़ी ही आसानी से हो जाती है। एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन आपको कुल मिला के यहाँ पे पता होना चाहिए, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अब स्टिग्मा पे आने के बाद जैसा कि आपने समझा, मादा और नर दोनों युग्मकों को क्या होना जरूरी है, मिलन जरूरी है। तो दोनों के युग्मकों की मिलन की प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अब ये कैसे होता है समझिए, जो पोलन ग्रेन स्टिग्मा पर आ गया है, असल में उसके आगे क्या होता है, पोलन ट्यूब जो है विकसित होने लग जाती है। इसी पोलन ट्यूब के भीतर क्या चलते हैं, जो पुरुष युग्मक है, स्पर्म जो है चलते हैं। इसके बाद वो कहाँ पहुंच जाते हैं, तो वो ओवरी के अंदर, जो मादा अंग है किसका, पुष्प का, उस ओवरी के अंदर ओव्यूल तक पहुंच जाते हैं। तो इन दोनों का क्या हो जाता है, मिलन हो जाता है। और जब मादा और पुरुष दोनों मिल जाते हैं तो मुझे बताइए दोनों युग्मकों के मिलने से क्या बनता है, तो ये आपने हमारे रिप्रोडक्शन के सेशन में ही पढ़ा होगा, जाइगोट बनता है, जिसका आगे जाके किसमें विकास होता है, एम्ब्रायो में, भ्रूण में विकास होता है। तो पुष्प में भी ये समान प्रक्रिया होती है, ओव्यूल के अंदर क्या बनता है, जाइगोट बनता है। ठीक है, बीजांड कहते हैं ओव्यूल को हिंदी में।
अब इसके बाद जो है हमें समझना चाहिए कि फूल, फल जो है, फ्रूट जो है, वो आखिर कैसे बनते हैं। क्योंकि अभी तक हमने क्या समझा, मादा और नर दोनों युग्मकों का मिलन हुआ। मिलन कहाँ हुआ? जो पुष्प के अंदर ओवरी है उसके अंदर जो ओव्यूल है वहां पर हुआ। अब इसके पश्चात क्या होता है, फलों का निर्माण होता है। तो जो बीजाणु होते हैं उसमें जो निषेचित अंडा होता है वो कई बार क्या होता है, विभाजित होता है, उसके बाद भ्रूण बनता है। देखिए जीवन की शुरुआत एक सेल से होती है जिसको हम जाइगोट कहते हैं। फिर उस जाइगोट का ही क्या होता है, कई बार विभाजन होता है और उससे विकसित होकर वो क्या बनता है, एम्ब्रायो बनता है। अब जो बीजाणु है, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको अभी समझाया था, ओवरी के अंदर क्या होते हैं, ओव्यूल्स होते हैं जिन्हें हम बीजाणु कहते हैं। तो ये बीजाणु किसमें विकसित हो जाते हैं, ये बीज के रूप में विकसित हो जाते हैं। ध्यान से सुनिए, बीजाणु किसमें विकसित होते हैं, बीज के रूप में विकसित होते हैं। और पुष्प का अंडाशय किसमें विकसित होता है, फल के रूप में विकसित होता है। सर कुछ समझ नहीं आ रहा, तो देखिए जरा इस डायग्राम को, ये क्या है, ये पुष्प की ओवरी है। तो ये ओवरी किसमें विकसित होगी, तो ये फल के रूप में विकसित होगी। और इस ओवरी के अंदर ये क्या है, ओव्यूल्स है। तो ये ओव्यूल्स किसमें विकसित होंगे, तो ये जो है बीज के रूप में विकसित होंगे। अब मैं समझता हूं ये बात आपको अच्छे से स्पष्ट हो गई है, ठीक है। इसके बाद जो फूलों के अन्य हिस्से हैं जैसे बाह्यदल, पुंकेसर, स्टेमन, वर्तिका, ये सब जो है, स्टिग्मा, वर्तिका, ये सब जो है गिर जाते हैं। मतलब कि ये देखिए ये सारे हिस्से जो पेटल है, स्टेमन है, स्टाइल, स्टिग्मा, ये सब क्या हो जाते हैं, गिर जाते हैं। सिर्फ ओवरी और ओव्यूल वाला हिस्सा जो है वो बच जाता है। फूलों के अन्य हिस्सों के गिरने के बाद जो बीज है उसकी रक्षा कौन करते हैं, तो देखिए ये तो हम सबको क्लियर है कि जो भी फल हम नॉर्मली खाते हैं उसके अंदर क्या होते हैं, बीज होते हैं। तो बीजों की रक्षा किसके द्वारा होती है, फल के द्वारा होती है। अब इसमें कुछ फल क्या होते हैं, मुलायम और रसीले होते हैं, जैसे अंगूर, जिनको हम क्या कहते हैं, ट्रू फ्रूट कहते हैं। और कुछ फल कैसे होते हैं, तो ये कठोर होते हैं और सूखे होते हैं, जैसे सेव फल, जिसको हम फॉल्स फ्रूट कहते हैं। तो ये ट्रू फ्रूट और फॉल्स फ्रूट, इसकी भी आपको जानकारी जो है रहनी चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखिए बीज जो है उससे भी कुछ सवाल जो है पूछे जा सकते हैं। अभी हमने क्या कर लिया, वापस से रिकॉल कीजिए, हमने फूल जो है उसमें स्टेमन और क्या कहते हैं स्टिग्मा, यानी पिस्टिल का जो भाग है, उन दोनों का मिलन कराया। उसके बाद स्टिग्मा के अंदर जो है हमने नीचे किसको भेजा, पुरुष जो है स्पर्म को भेजा, और उसके बाद ओवरी के अंदर क्या करा, जो बीज है उसका निर्माण करा।
अब बीज की हम बात करेंगे तो बीज जो है ये पौधों की क्या है, प्रजनन इकाई होता है और इस बीज से ही क्या होता है, नए पौधे विकसित होते हैं। समझिए जरा, जैसे ये फल जो है जब मैं खा लूंगा तो इस फल में से क्या बचेंगे, बीज बचेंगे। और ये बीज जो है जब जमीन में जाएंगे तो इन बीजों से ही क्या होगा, नए पौधों का विकास होगा। ठीक है, पर इसके लिए एक बात समझिए, जब तक जब तक इस फल का जो बीज है वो जमीन में मैं रख नहीं देता और वो पौधे के रूप में विकसित नहीं हो जाता, तब तक वो बीज, क्या आपने कभी सोचा है कि जिंदा कैसे रहता है? तो तब तक वो बीज जिंदा रहता है अपने अंदर पाए जाने वाले बीज पत्र यानी कोटलीडोन कोटलीडोन्स की मदद से। ठीक है, जैसे ये देखिए, ये क्या है, एम्ब्रायो है, भ्रूण है, जो आगे जाकर क्या बनने वाला है, पौधा बनने वाला है। तो इसके लिए क्या होता है, बीज के अंदर ही ढेर सारा खाना होता है जिसे बीज पत्र या कोटलीडोन्स जो है हम कहते हैं। ठीक है, अब जो बीज होते हैं उसमें एक चीज समझिए जो इंपॉर्टेंट आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, बीज में जो नवीन पौधे का हिस्सा जो पत्तियों का रूप लेता है उसे हम क्या कहते हैं, तो प्लूम्यूल कहते हैं। अब ये क्या है, तो देखिए बीज में अगर हम बात करें दो चीजें बनेंगी, पहला हिस्सा क्या बनेगा, एक पत्तियां बनेंगी और दूसरा क्या बनेगी, जड़ बनेगी। तो जो जड़ बनाता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं मूलांकुर यानी रेडिकल। यहां देखिए ये आपके सामने एक बीज है, तो इसका जो हिस्सा क्या बन रहा है, जड़ के रूप में विकसित हो रहा है, उसको हम क्या कह रहे हैं, रेडिकल कह रहे हैं। ये आप देख सकते हैं जड़ के रूप में विकास हो रहा है। और जो हिस्सा पत्ती के रूप में विकसित हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं, प्लूम्यूल कहते हैं। ये सवाल आपसे एग्जाम में जो है पूछे जा सकते हैं। ठीक है, अब लेकिन बीज से फूल के रूप में या फिर हम बात करें बीज से एक पौधे के रूप में विकसित होने की भी क्या है, एक प्रक्रिया है जिसको हम क्या कहते हैं, सीड जर्मिनेशन यानी कि अंकुरण जो है कहते हैं। अब इसमें क्या होता है, तो इसको आप ऐसे समझिए, मुझे बताइए, जैसे अगर हम बात करें अंकुरित खाने की, भाई आप लोग जैसे अंकुरित खाते ही होंगे, तो ये अंकुरित जो है जब हम बन्नी में रखे रखते हैं तो मुझे बताइए क्या ये खराब होते हैं या फिर क्या इनसे पूंछ वगैरह मूलांकुर वगैरह कुछ निकलता है? निश्चित तौर पे नहीं निकलता है। पर जैसे ही हम इसको कहाँ डाल देते हैं, पानी में डाल देते हैं, तो क्या होता है, निश्चित तौर पे आप कहेंगे सर ये अंकुरित होना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो बीज होता है उसको किसमें विकसित होने के लिए, पौधे के रूप में विकसित होने के लिए कुछ निश्चित चीजों की आवश्यकता होती है। ये जैसे ही मिलती है तो विकसित होने लग जाता है, जैसे पानी, हवा, रोशनी वगैरह। और ये सारी चीजें एक साथ उसे कब मिलती है, जब किसी बीज को हम मिट्टी में डाल देते हैं या फिर जो हम अंकुरित खाते हैं उनको हम पानी में डाल देते हैं, जिसके पश्चात क्या होता है, बीज का अंकुरण जो है वो शुरू हो जाता है। ठीक है, और एक बीज के विकास की जो पूरी प्रक्रिया है इसी को हम क्या कहते हैं, अंकुरण कहते हैं। अब इसके कई उदाहरण हो सकते हैं क्योंकि बीज तो कई तरह के होते हैं। तो गेहूं, चना, मक्का, मटर वगैरह क्या है, ये इसके उदाहरण है। अब यहां से अगर क्वेश्चन की बात करूं तो आपको बस इतना क्लियर होना चाहिए कि जो बीज है उससे पौधे के बनने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, जर्मिनेशन कहते हैं, अंकुरण कहते हैं। तो इस प्रकार जो है आपने क्या समझा, तो देखिए आपने ये समझा कि जो फूल होता है, फूल से ही क्या बनते हैं, तो फूल से फल बनते हैं। फलों के भीतर क्या होते हैं, बीज होते हैं, और यही बीजों का जब अंकुरण होता है तो वापस से ये पौधे बन जाते हैं और पौधे में से फूल जो है निकल आते हैं। मतलब ये क्या है, एक साइक्लिक प्रोसेस है, चक्रीय प्रक्रिया है जो लगातार जो है चलती रहती है। तो देखिए प्रकृति जो है वो कभी किसी के लिए नहीं रुकती है। तो इसी के साथ मुझे लगता है sexual reproduction in flowering plants यानी पुष्पी पादप में लैंगिक प्रजनन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको आज का सेशन हमारा पसंद आया हो तो कल्याणी आईएएस अकेडमी के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.